फैमली प्लानिंग की तैयारी को लेकर बैठक रंगरा P.H.C. में बुद्धुवार को फैमली प्लानिंग को लेकर एक बैठक का आयोजन किया गया जिसमें ट्रेनर रवी, पीएचसी परवारी डॉक्टर रंजन कुमार स्वास्थ परवंधक सूथा कुमारी और सुधीर कुमार द्वारा आशा कारिकरताओं और अन्य स्वास्थ कर्मियों को फैمली प्लानिंग और उसके तरीकों के बारे में बताया गया फैमिली प्लानिंग के संदर्ब में लोगों को किस तरह जागरुक करना है बैठक में यह भी बताया गया मौके पर दावा किया गया कि इस बार टार्गेट से कहीं बढ़ चरकर फैमिली प्लानिंग किया जाएगा इस अफसर पर बड़ी संख्या में आशा कारी करताओं की मवजूदगी देखी गई रंगरा के तीन पंचायतों में बांध निर्मान को लेकर चलाया गया हस्ताक छड़भ्यान रंगरा परखंड के सधुआचा पर कोस्कीपूर सहुरा और मंदरवनी पंचायत में अंग परदेश अंगिका महासभा के संगठन सचिव सुभम कुमार के नेतरित में अंग परदेश और अंगिका महासभा के सभी कारी करताओं के साथ मंदरवनी सहुरा बांध निर्मान को लेकर पहल किया गया इसके लिए अंग पर्देश अंगी का महासभा के सभी कारी करताओं ने एक साथ मिल कर हस्ताख छड़ अभियान भी चलाया जानकारी दी गई कि अभियान का आज चोथा दिन था अभियान में अनुराग कुमार आरी भी शामिल थे रंगरा पीएचसी में कोरोना जांच रैपीड एंटीजन से 184 लोगों का जांच किया गया तो 70 का हुआ RT-PCR रंगरा पीएचसी में बुद्धुवार को रैपीड एंटीजन किट से कुल 184 लोगों का जांच किया गया जाज के बाद सबों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है रंगरा के पियसी परभारी डॉक्टर रंजन कुमार ने बताया कि 144 लोगों के अलावा 70 लोगों का RT-PCR कर सबों के सेंपल को भागलपुर जाज के लिए भेजा गया है सबों का रिपोर्ट दो दिन बाद आना है पटना जिले से अफ़रित युवक की बरामद गी दो जन्वरी को पटना जिले के बाढ़ के मीर मुहला से अफ़रित पपु कुमार को बाढ़ ताना पुलिस ने रंगरा पुलिस के सहयोग से गोपालपुर थाने के कालिंदी नगर से बरामत कर लिया है पुलिस ने इस दोरान पूस्ताज के लिए कालिंदी नगर निवासी राम विलास सिंग के पुत्र सोनु कुमार को भी हिरासत मिल लिया है देर साम पुलिस दोनों यूगों को लेकर बाढ़ के लिए रवाना हो चुकी थी